देखिए छोड़िए, अच्छा prism क्या होता है? Prism एक दो सरफेस से बना हुआ एक तरीके से एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है और इसकी सहायता से लाइट को बेंड किया जाता है। इसलिए बेंडिंग ऑफ लाइट के काम में आता है और ये लाइट को अपने अलग अलग कलर में ब्रेक कर देता है, वो उसका अपना नेचर होता है। लेकिन हमने जो prism बनाया किस लिए बनाया था? टू बेंड द लाइट, ये ज़रूरत थी हमें, ठीक है। Prism होता कैसा है? वैसे तो मेरी आर्ट तो जानते हो माशाल्लाह है, लेकिन ये prism ऐसे बनता है। ये prism का ऊपर का सेक्शन है ये, ठीक है, बस इतने हम बना दिया, पूरा ज़्यादा बनाएंगे तो और गंदा बन जाएगा। कुछ ऐसा बनता है, अब जो आर्ट वाले होते हैं ऐसे कुछ बनाते हैं, फिर इसको ऐसे करते हैं, फिर ये ऐसे मिलाते हैं, फिर इसको ऐसे बनाते हैं, फिर इसको ऐसे मिलाते हैं, फिर इसको ऐसे मिलाते हैं। अरे वाह, बन गया। अच्छा इधर से मिलेगा, हाँ वही हम कहें कुछ चिपक गया इसकी, ये मिलेगा ना, अभी तो बन गया। अब ठीक नहीं, अब ठीक है यार, चौका से बता रहे हो, ठीक है, हाँ ठीक है। तो ये दो सरफेस क्या है, यानी एक ये वाला सरफेस, ये वाला, ये जो सरफेस है ये रिफ्रैक्टिंग सरफेस होता है, दो सरफेस रिफ्रैक्टिंग है। ये इसका क्या है, ये इसका बेस होता है और ये prism एंगल होता है। कहाँ से बना है prism एंगल? ये prism एंगल है, ठीक है। ये भी कह सकते हैं, ये भी कह सकते हैं, ठीक है। तो हम जब prism सीखेंगे तो इसका केवल इसका जो प्रिंसिपल फेस होता है, सरफेस होता है ऊपर का, ये ये हम बनाएंगे, ठीक है। ये प्रिंसिपल सरफेस हो गया एक तरीके से। ये वाला जो सरफेस ये वाला रखा हुआ है, इसका ये वाला पार्ट दिखा रहे हैं हम आपको, और ये बेस होता है। तो prism में आगे क्या होता है, ये लाइट के बेंडिंग में काम आता है, बेंड करता है, ठीक है। अब इसमें रिफ्रैक्शन कैसे होता है और कौन कौन से कंपोनेंट होते हैं, जरा समझ लीजिए आप। रिफ्रैक्शन थ्रू prism कैसे होता है, रिफ्रैक्शन थ्रू prism देखिए, तो देखिए ठीक है। तो prism से रिफ्रैक्शन होता कैसे, सावधान, इसमें दो सरफेस होते हैं। ये prism का मैंने प्रिंसिपल सेक्शन दिखाया जो ऊपर वाला है, ए बी सी, सब कुछ डायग्राम में ही दारोमदार है। डायग्राम क्लियर तो प्रूफ अपने आप आ जाएगा। ये बेस कहलाता है और हम जानते हैं prism में जो लाइट गिरती है तो बेस की तरफ झुक जाती है। ये नेचर का नेचर है, ये नेचर में होता है ऐसा है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, हमने एक लाइट रे ऐसे इंसिडेंट की, पी क्यू लाइट हमने गिराई, इस लाइट का नाम क्या है, इंसिडेंट रे, आपतित किरण, ठीक है। जिस पॉइंट पे गिरी वहां पर हमने क्या किया, एक नॉर्मल खींच दिया, ठीक है। डायग्राम समझ लीजिएगा। नॉर्मल से जो एंगल बनता है इसको हम क्या कहते हैं, आई।
ठीक है, नाम लिखें क्या, पी क्यू इंसिडेंट रे है, angle I angle of incidence, क्योंकि इसके नाम से आप परिचित हैं ना। अब टॉमी का ही नाम है तो आप परिचित हैं, ये कुत्ते का ही नाम होगा, कभी कभी गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, हैं नहीं, कभी कभी नाम में गड़बड़ हो जाता है। एक लोगों के घर गए, उन्होंने कहा रानू चाय बनाओ। अब रानू मेरा भी घर का नाम था, उनकी लड़की का भी नाम रानू था, हम कहा इन्हीं घर आए हम ही चाय बनाए, तो हम पहले इधर उधर देखे, रानू चाय बनाओ, कई बार कहा, सोचे कि अब तिवारा कहें तो किचन में जाएं, तब तक चाय बन के आ गई, तब पता चला इनके घर में ही जो सदस्य उनका भी नाम रानू। मेरे साथ आ रही हैं। देखो ध्यान से, अगर ये prism ना होता तो नियमतः ये लाइट ऐसे चली जाती, थोड़ा और घनी ले जाओ, चली जाती ना, लेकिन prism रास्ते में पड़ गया, बस इधर आइए, बस हो गया, ठीक है। ये अपने को इतना मत चालाक समझिए करिए, ये माना करिए जब तुम पैदा नहीं हुए थे तब से तुम जैसे लोगों को चूतिया बना रहे हो, ठीक है। तो जितनी चालाकी तुम्हारे अंदर भी स्टोर है ना, उतनी हम लोगों की रोज गिर जाती है, ऐसे छिड़क जाती है ऐसे, ठीक है। हाँ हैं, इधर आइए, लाइट गिरी, अब लाइट रेयरर मीडियम से डेंसर में जाएगी तो नॉर्मल की ओर झुक जाएगी, जरा झुकना देखिएगा इसका, ऐसे झुक गई लाइट। अब देखो ये पूरा एंगल कितने का है, पूरा यहां से लेकर के यहां तक कितना एंगल है, 180 दिख रहा तुमको, कुछ भी 120, 75, 88 आई होगा ना। और ये एंगल क्या है, आर, ये एंगल आर हो गया, तो ये एंगल ऊपर वाला कितना होगा, बात की बात करेंगे। अब लाइट यहां से यहां गिर गई, ये लाइट क्या कहलाती है, रिफ्रैक्टेड रे। ये कौन सी लाइट है, रिफ्रैक्टेड रे, क्यू आर। अब यहां से एक नॉर्मल खींचा हमने, ठीक है, अब ये बाहर निकलेगी डेंसर से रेयर में जाएगी, तो ये वाला एंगल क्या होगा, वैसे भी ये भी एंगल ऑफ इंसिडेंस है, ये भी एंगल ऑफ इंसिडेंस है, लेकिन डेंसर मीडियम हमेशा आर के नाम पे ही रखे जाते हैं नाम, एक नाम का अपना प्रथा है कि डेंसर मीडियम में हमेशा आर के नाम पे रखे जाते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है, आप कुछ भी रख सकते हो। तो इसको हमने डाल दिया आर डैश, कोई दिक्कत। और ये लाइट अब कहाँ जाएगी, इमरजेंट रे हो जाएगी आर एस डायरेक्शन में। ये आप चाहो तो इसको I dash रख सकते हो, या कहीं कहीं इसको ई लिखा जाता है, एंगल ऑफ इमरजेंस। डायग्राम समझ में आ गया। अब देखिए एक्चुअली में हमको कौन कौन सी रे दिखती है, हमको ये रे दिखती है और हमको ये रे दिखती है, हमको ये वाली बीच वाली रे नहीं दिखाई पड़ती है, ठीक है। तो यानी यहाँ अगर हमारी आंख है ऐसे ऐसे यहाँ पर हम लाइट को देख रहे होंगे तो हमको क्या लगेगा, ये लाइट रे ऐसे गई और ऐसे मुड़ गई, ये तो लग रहा होगा भाई, ये लाइट रे आपको मालूम है ना, तो ये लाइट ऐसे गई होगी ऐसे मुड़ गई होगी, ये तो आपको दिख रहा है। तो इसको कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, विचलन कोण, डेल्टा। डेल्टा क्या कहलाता है, Angle of deviation, इसी के बारे में बात करनी है हमको सब। तो समझ में आ गया क्या क्या होता है इसमें, कैसे इंसिडेंट कैसे रिफ्लेक्शन होता है। तो पहले इस डायग्राम को ध्यान से बना लीजिएगा, फिर हम एक और प्रूफ बताते हैं। ये आंख ना बनाइएगा, तो मैंने बता दिया, आप देख रहे हो इसको, ठीक, नोट करिए इसको। देखिए इसको जब आप बनाएंगे तो आप सब लिखेंगे ए बी सी एक prism है, ये हमने इसका प्रिंसिपल सेक्शन बनाया, फ्रंट से जो दिखाई पड़ता है। बी सी इसका बेस है, इधर देख लीजिएगा, angle A angle of prism है। ज़्यादातर आपको इक्विलेटरल prism मिलते हैं, मतलब एंगल ऑफ prism कितना होता है ज़्यादातर, लेकिन वो 90 डिग्री भी हो सकता है, कोई भी एंगल हो सकता है। हम अपने पर्पज़ के हिसाब से इसको, इसका मेन एम होता है लाइट को बेंड कर देना। क्यों? रिफ्लेक्शन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की हेल्प से बेंड कर देते हैं, ऐसा रखेंगे बेंड हो जाएगी। और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में जो लाइट बेंड होती है उसमें लाइट की इंटेंसिटी कम नहीं होती, बस ये अच्छी बात रहती है ना। ये पी क्यू लाइट इंसिडेंट हुई, ये हमने नॉर्मल खींचा है यहाँ से क्यू पॉइंट पे, नॉर्मल का नाम दे दो एन क्यू, और ये यहाँ जहाँ मिल रहा है वहाँ हमने फिलहाल ई मान लिया इसको, ठीक है। और क्यू आर रिफ्रैक्टेड रे है, अपवर्तित किरण है, क्यू आर पॉइंट से नॉर्मल खींचा, इसको नाम दे दो N dash, N dash R E, और ये इमरजेंट हो गया। इसको हम फिलहाल I dash ही मानेंगे, कहीं कहीं पर ई लिखा होता है, ठीक है। अब कुछ रिलेशंस देख लेते हैं कि भाई एंगल ऑफ prism और इंसिडेंट रे, और ये है कौन सी रे है, इमरजेंट रे। अगर इमरजेंट रे को पीछे बढ़ा दें तो हमको क्या कर, क्या लग रहा है कि इंसिडेंट रे ऐसे गई और ऐसे मुड़ गई, ये तो लग रहा है ना। तो अगर आपसे एंगल ऑफ डेविएशन, विचलन कोण की डेफिनेशन पूछें तो आप कह सकते हैं the angle between incident ray and emergent ray, या इमरजेंट रे बनने में इंसिडेंट रे जितने एंगल से घूम जाती है that angle is known as angle of deviation, ठीक है। अब एक minimum deviation होता है, उसके बारे में बाद में बात करते हैं। पहले जितने एंगल्स हैं उनका रिलेशन देख लेते हैं। सावधान, ये एंगल कितना होगा, ये I minus R, I minus R, और ये एंगल कितना होगा, I dash लिखो थोड़ा अच्छा, I dash minus R dash. Diagram clear है ना, ये क्लियर होगा, हैं क्यों ये भी तो डैश है, ये दिखा तो है, डैश की टोपी थोड़ा ऊपर हो गई है, डैश ही लिखा हुआ है, ये I dash यहाँ भी तो हो गया, पूरा I dash होगा यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक पूरा I dash नहीं होगा। अब जरा देखिए, इसका नाम दे दो ट्रायंगल का डी। सावधान, जरा आपको डी क्यू आर ट्रायंगल दिख रहा है, in triangle D Q R एक प्रूफ भी हो रहा है इसके साथ साथ में, ये रिलेशंस तो हम प्रूफ कर ही रहे हैं, इसके साथ एक और प्रूफ हो रहा है। देखो डी क्यू आर में ये एंगल आपका एक्सटीरियर एंगल होता है, और किसी ट्रायंगल का जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो अपोजिट इंटीरियर के सम के इक्वल होता है। यानी कि आप कह सकते हो delta is equal to I minus R plus I dash minus R dash. अब चाहो तो एंगल लिख दो, angle D Q R plus D R Q लिख सकते हो ना। यानी डेल्टा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, I plus I dash minus R plus R dash. Equation number one डाल दीजिए, इसको पी को थोड़ा छोटा कर दो, ठीक है। नहीं अपनी कॉपी में छोटा कर देना, वो तो यहाँ पे हमने छोटा किया है, ठीक है। अब देखिए आपको एक्चुअली में इन्हीं एंगल्स में रिलेशन चाहिए, या ई ए सब ई को हटाना पड़ेगा, जरा सावधान। आपको ट्रायंगल क्यू ई आर दिख रहा है, ये वाला ट्रायंगल दिख रहा है ना, इसमें ये वाला एंगल कितना है, आर है, ये एंगल आर डैश और ये एंगल ई है, इन तीनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री। तो आप लिखें in triangle Q E R, R plus R dash plus E बराबर 180 डिग्री, इक्वेशन नंबर टू। अच्छा अब जरा एक क्वाड्रिलेटरल देख लीजिए, इधर देखिए जरा, ए क्यू ई आर दिख रहा है, ये क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है ना। इन क्वाड्रिलेटरल, इन क्वाड्रिलेटरल क्या नाम दिया हमने, ए क्यू ई आर। देखिए क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल का सम 360 होता है, दो एंगल हमको ऑलरेडी नोन है। ये पूरा क्यू एंगल कितने का डिग्री का है, 90 का, और आर कितने का है, 90 का। तो यानी कि इन चारों का सम 360 कर सकते हैं। कहीं कहीं पर इस तरीके से लिखा हुआ है कि चूंकि ये 90 का है और इसका इसका सम कितना है, 180 है, डायग्राम से दिख रहा है, तो उन्होंने इसकी बात ही नहीं की है। उन्होंने कहा ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। किसी भी क्वाड्रिलेटरल में अगर अपोजिट एंगल का सम 180 होता है तो उसको साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। तो उन्होंने पहले कह दिया इट इज साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, तो उन्होंने कहा एंगल ए प्लस ई कितना होगा, 180, काम खत्म, इसकी बात ही नहीं की उन्होंने। चले हमने नहीं कहा, तो यानी कि इसका मतलब angle A plus angle Q plus angle E plus angle R is equal to, अब एंगल ए एंगल क्यू कितना होगा वो डिपेंड करता है जो क्वाड्रिलेटरल आप ले रहे हो। भाई क्यू पॉइंट पे आओ तो हम बहुत सारे एंगल दिख रहे हैं ना आपको, क्यू पॉइंट पे बहुत सारी लाइनें हैं, लेकिन आप जिस क्वाड्रिलेटरल के बारे में बात कर रहे हो उसका एंगल ले रहे हो ना। तो एंगल ए लिखा रहने दो, एंगल क्यू 90 डिग्री है, एंगल ई लिखा रहने दो, एंगल आर 90 डिग्री है, बराबर 360, 90 प्लस 90 180 उधर ट्रांसफर कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, angle A plus angle E is equal to 180। इसको इक्वेशन नंबर थ्री डाल दो। जरा देखिए ध्यान से, आप कह रहे हो कि ई में जब R plus R dash plus करते हो तो रिजल्ट कितना आ रहा है, और हम कह रहे हैं ई में जब ए प्लस करते हैं तो आंसर कितना आता है, 180। इसका मतलब आपका आर प्लस आर डैश और हमारा ए इक्वल हुआ, तो इक्वेट कर दो इसको, इक्वेटिंग इक्वेशन 2 एंड 3, तो R plus R dash is equal to E हो गया, इक्वेशन नंबर 4 डाल दो, यहाँ तक पहुँच जाइए। ये सब रिजल्ट्स, सॉरी क्या लिख रहा हूँ, ए, ये इक्वेशन 4 डाल दूँ, ये सब रिजल्ट्स आपके आए जिनका रिश्तेदारी सब आपस में है। नोट करिए सर, डायग्राम की ज़रूरत तब तो है नहीं, डायग्राम जितना ज़रूरत है उतना आपको मालूम हो गया, इसलिए डायग्राम को हम रब कर देते हैं। आप ना एग्जाम में कर लेना, बोले अच्छा इस स्टेप के बाद में डायग्राम रब किया गया था, पेंसिल से बनाया बाद में रब कर दिया, बोले क्यों, बोले सर ने भी रब कर दिया था, इसकी ज़रूरत अब नहीं है। समझे सिंह साहब? हाँ, रब मत कर देना। अच्छा, अगर हम इनका रिजल्ट का इस्तेमाल इक्वेशन नंबर 1 में कर दें, इस वाले का, यूजिंग इक्वेशन 4 इन इक्वेशन 1, तो डेल्टा इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, I plus I dash minus A. ये क्वेश्चन नंबर 5 हो गया। मतलब सब रिलेशंस हैं आपस में, रिश्तेदारी कि डेल्टा सा इस रिश्तेदारी, ये रिश्तेदारी, ये रिश्तेदारी, ये रिश्तेदारी, सब देखा कौन किससे जुड़ा है, कौन किसका फूफा, मामा, बुआ, ताऊ, चाचा है, एक ही आदमी, कोई नाना कह रहा है, कोई चाचा कह रहा है, कोई ताऊ कह रहा है, हैं? नोट करिए। अब बात करने जा रहे हैं फॉर मिनिमम डेविएशन। अच्छा एक चीज़ और, ये रिजल्ट वेरीफाई करने को आता है, प्रैक्टिकल जब किया कराया जाता है, आप क्या नहीं कराया जाएगा कि delta plus A is equal to I plus I dash बताइए। तो हम क्या करेंगे, इधर देखिए, हम एक prism हमको दिया जाएगा, दे दिया गया prism को आपने क्या किया, पेपर पे रख लिया, पेपर पे रख करके उसके आउट, आउटसाइड इसका स्केच को खींच दिया, आउटलाइन उसकी खींच दी। तो आउटलाइन खींचने से आपको क्या मिल गया, ए मिल गया। फिर आपने क्या किया, लाइट को इंसिडेंट कराया अपने आप, जो एंगल चाहो आप एंगल ले लो। प्रैक्टिकल कैसे किया जाए मैं समझा रहा हूँ। आप पेपर लेंगे, पेपर को आपने, पेपर एक हार्ड बोर्ड होता है, उसके अंदर पेपर एक ब्लैंक शीट आपको दे दी गई, उसमें आपने क्या किया, prism रखा और prism के आउटलाइन ड्रा कर दिए, फिर prism को हटा दिया, ठीक है। अब आपने यहाँ पर कोई पॉइंट लिया और यहाँ पर अपने आप खींचा नॉर्मल, खींच लिया। इसके बाद आपने 30 डिग्री बनाते हुए एक लाइन खींच ली, जो एंगल चाहो, जिसको कि आप नाम क्या दे रहे हो, आई लगा दिया। अब prism को इसके ऊपर रख दिया आपने उठा करके, ठीक। अब हमने क्या किया, इस लाइन पर 2-3 पेपर पिन्स लगा दी, थंब पिन होती है ना, लगा दी हमने। और पेपर पिन लगाने के बाद क्या किया, हम prism को उधर पहुंच गए और इधर पहुंचने के बाद, ये ज़्यादा मैदान आना, यहाँ से जब आप देखना शुरू करोगे, इधर ही से देख लेते हैं, यहाँ देखना शुरू करोगे ना, इधर देखिए, तो ये जो लाइट, ये जो पिन होंगे ना, आपको ऐसे कहीं दिखाई पड़ेंगी, ऐसे, मतलब यहाँ से आपको ऐसे यहाँ कहीं दिखाई पड़ेंगे ऐसे, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, यहाँ पर एक ऐसी पिन लगाएंगे कि ये तीन पिन ये और एक पिन ये, तीनों चारों कहाँ में हो जाएं, एक लाइन में हो जाएं। एक और पिन लगा देंगे, लगा दी। अब आपकी चारों पांच पिन कैसे हो गई, एक लाइन में हो गई। अब पिन लग गई ना आपकी। अब आप इस prism को हटा दीजिए, अब ये पिन्स वाली लाइन को मिला दीजिए, मिला दिया तो ये आपकी इमर्जेंट रे हो गई। और बाद में इसको इससे मिला दीजिए, ये रिफ्लेक्शन हो गया। डायग्राम समझ में आ गया, नहीं आ गया? ये प्रैक्टिकल किया जाता है। अब आपने क्या किया, इस वाली लाइट रे को आगे खींचा, खींच दिया, इसको ऐसे खींच दिया और ये एंगल भी मिल गया आपको, और ये नॉर्मल यहाँ से खींच दिया, ये एंगल मिल गया आपको I dash. तो आई प्लस I dash नापा और ए प्लस डेल्टा नापा, रिजल्ट कैसा होगा, सेम होगा। हमने ऐसे ही चार पांच एक्सपेरिमेंट किए, तीस डिग्री, पैंतीस डिग्री, चालीस डिग्री, ऐसे ही चेंज कर, करते गए, दो दो तीन तीन चार चार डिग्री का, और अलग अलग एंगल मिलता गया। ये तो फिक्स रहेगा ना, डेल्टा चेंज होता रहेगा। तो इस प्रकार से आई डेल्टा कर्व हम बनाते हैं पहले। तो हम बात करने जा रहे हैं for minimum deviation, for minimum deviation. तो हमने क्या किया, ये तो रिजल्ट वेरीफाई के लिए आता है, तो ये एग्जाम में अगर पूछा जाएगा तब तो ये प्रूफ हमने कराई दिया पूरा, ये तो डेरिवेशन हो गया। और वेरीफाई करने के लिए आएगा तो आप क्या करोगे, इसी एक्सपेरिमेंट को बार बार दोहराओगे, इस एंगल को चेंज करते जाओगे, आपके हाथ में है ना, तीस, पैंतीस, बत्तीस, चालीस, बहुत बड़ा एंगल नहीं लेंगे, और यहाँ नापते जाओगे अपने आप, तो अपने आप एक्सपेरिमेंट हो जाता है, ठीक है। अब ज़रा समझिएगा, minimum deviation के लिए हमने किया क्या, हमने एक prism लिया, अलग अलग एंगल पर लाइट डाली और अलग अलग एंगल ऑफ डेविएशन किया, ठीक है। फिर हमने क्या किया, इंसिडेंट रे और emergent angle, angle of incidence और डेल्टा के बीच ग्राफ खींचा, I delta curve. I angle क्या कहलाता है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, और डेल्टा क्या है, एंगल ऑफ डेविएशन। इसके बीच हमने ग्राफ खींचा, ग्राफ खींचा और हमने देखा क्या, जब एंगल कम होता है तो देखा डेविएशन ज़्यादा होता है, एंगल थोड़ा बढ़ाया डेविएशन थोड़ा कम हो गया, एंगल और बढ़ाया डेविएशन और कम हो गया, एंगल बढ़ाया डेविएशन कम हो गया, फिर बढ़ाया फिर देखा बढ़ने लगा, फिर बढ़ाया फिर बढ़ने लगा। तो हमने देखा हमको ऐसा कुछ ग्राफ मिलता है। नहीं समझे? मतलब जब एंगल ऑफ इंसिडेंस कम था, ये हमने एक्सपेरिमेंट किया, हवा में बात नहीं की। जो भी आप यहाँ कहेंगे हाउ, तो वो कहेंगे don't how how, you do experiment you get how, ठीक है। तो इसमें हमने देखा कि एक पर्टिकुलर एंगल, एक पर्टिकुलर एंगल पर हमको डेल्टा मिनिमम मिला, ये हमने एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है। और इसमें एक बढ़िया सी चीज़ देखी कि जब ऐसा हुआ उसमें आई और I dash की वैल्यू सेम थी, आर और आर डैश की वैल्यू भी सेम थी, सेम थी, हमने नापा, हमने ऐसा नहीं किया, हम अलग-अलग एंगल ऑफ इंसिडेंस पे अलग-अलग डेल्टा नापे, हमने ग्राफ खींचा, छः सात आठ एक्सपेरिमेंट किए, और हम बार-बार ये देख रहे थे कि जिस एंगल पर ये वैल्यू मिनिमम आ रही थी उस एंगल पर I dash की वैल्यू भी वही आ रही थी जो आई की थी, और आर की वही वैल्यू आ रही थी जो आर डैश की थी। तो ये आई डेल्टा कर्व कहलाता है। फॉर minimum deviation इसको कहते हैं आई डेल्टा कर्व। इस कर्व को ड्रा कर लीजिए, और जो मैंने बताया इसी कर्व को आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि when we take the less value of I, delta was more, as we increase I delta decreases, at particular value of I delta becomes minimum, and again if we increase the value of I delta again increases. तो इसका मतलब एक पर्टिकुलर आई पर डेल्टा मिनिमम मिलता है और उस पर्टिकुलर आई पर आई और I dash की वैल्यू और आर और आर डैश की वैल्यू सेम पाई गई। ठीक है, नोट करिए। अब मुझे इस prism के मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना है। देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमको उस टर्म में निकालना है जिसकी वैल्यू हमको नोन होती है। Prism का एंगल हमको मालूम है और डेल्टा हमको हम ना निकाल लेंगे उसे जो है नाप करके। तो इसमें वो कंडीशन लेंगे जिसमें minimum deviation हो जाएगा। ठीक है, कैसे निकालेंगे? जब रिफ्रैक्शन फार्मूला आएगा प्रूफ करने के लिए तो पूरा डेरिवेशन आपको करना पड़ेगा। ये कहाँ पहुंच गए आप? Delta is equal to I minus I plus I dash minus A पे पहुंचेंगे, और R is equal to sorry R plus R dash is equal to A, यहां तक पहुंचेंगे आप। पहुंच गए, ये प्रूफ करके लाएंगे आप। अगर रिफ्लेक्शन फार्मूला आ गया तो आपको पुराना वाला पहले प्रूफ करना पड़ेगा, फिर आप करेंगे कि for minimum deviation, for minimum deviation I की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? I dash के, और आर की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी? आर डैश के। और डेल्टा को क्या मान लेते हैं? डेल्टा एम या डेल्टा मिन। हम्म? मान लीजिए वह वहाँ एग्जाम में मिन लिखोगे नहीं, मिन बनाते रहोगे, ये बता दो, ए, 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 बता, ए, ए, नहीं बता रहा सामने वाला, बोले क्या बताए हमें खुद नहीं मालूम है। इक्वेशन वन को देखो जरा, बाई इक्वेशन वन डेल्टा को आपने क्या लिख दिया? डेल्टा मिन, ये टू ए टू आई हो गया, टू आई माइनस ए, तो आई की वैल्यू क्या निकलेगी? निकालिए, A plus delta minimum by two, I निकल आया। चलिए स्नेल्स लगाना पड़ेगा ना, स्नेल्स लॉ क्या होता है? आई साइन आई पांच साइन are, तो आई और आर निकाल रहे हैं। इक्वेशन टू देखो, अब इक्वेशन जो बन रहा हो, हमने तो अब फिलहाल मान लिया equation two, by equation two ये टू आर हो जाएगा ना, two R is equal to A, R की वैल्यू क्या हो जाएगी? A by two by Snell's law, क्या होता है? Mu is equal to sine I upon sine R. तो mu is equal to sine I की वैल्यू क्या है? ए प्लस डेल्टा एम लिखे दे रहे हैं हम, upon two upon sine A by two. ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला होता है फॉर द prism, ठीक है, in the case of minimum deviation. और minimum deviation मानना ही पड़ेगा, अदरवाइज ये वैल्यू नहीं निकल पाएंगी ना भाई। आप यहाँ आई कैसे निकालोगे? आई भी है, I dash भी है, आर भी है, आर डैश भी है, तो ये ये कंडीशन लेनी पड़ेगी आपको। अब यहाँ पर एक स्पेशल केस आएगा कि अगर ये जो prism है ना वो थिन हो तो, क्यों थिन ले लिया भाई? देखिए एक्चुअली में हमको लाइट डालनी पड़ेगी लेंस में बार बार, हम बार बार prism थोड़े इस्तेमाल करते हैं। तो लेंस में आपने पढ़ा कि lens is a combination of prism. Lens क्या होता है? छोटे छोटे prism से मिलकर बना होता है। तो हमको यही डेविएशन जरूरत पड़ती किसमें? लेंस में। तो अगर for thin prism, for thin prism, तो थिन prism में इसका फॉर्मूला क्या होगा भाई? थिन prism बोले तो एंगल छोटे छोटे हो जाएंगे, और जब एंगल बहुत छोटे होते हैं तो मैथमेटिक्स क्या कहती है कि साइन थीटा को केवल थीटा लिखा जा सकता है। लिमिट आपने पढ़ी है, sine theta upon theta, limit theta tends to zero one होता है, पढ़ा है ना आपने? अच्छा नहीं पढ़ा है। अगर साइन थीटा माइनस वन, एक मिनट, थीटा माइनस वन या x minus one upon x minus one, limit x tends to one, ये भी वही फॉर्मूला होगा। ऐसी वैल्यू x की, ऐसी वैल्यू जिसको रखने से ये भी जीरो आ जाए, ये भी जीरो हो जाए, उसकी वैल्यू क्या होती है? यहाँ भी वही फॉर्मूला अप्लाई होता है, है ना? तुम तो अच्छा बोलते ही हो, ठीक है, समझ में बात नहीं आई मतलब ये ना थीटा टेन जीरो, ऐसी वैल्यू ये जो इसके एंगल को भी जीरो कर दे और साथ साथ इसको भी जीरो कर दे, इसको हम लिमिट वन कहते हैं। फिलहाल चूंकि ऐसी जान, जानकारी हम नहीं देना चाहते। अरे यार एक चीज़ रट लियो, रख के सॉल्व करेंगे, रख के सॉल्व करेंगे। यानी आप कह रहे हो कि sine theta upon theta limit theta tends to zero one होता है ना, तो साइन थीटा को क्या लिखा जाता है? थीटा। तो यानी एंगल बहुत छोटे होते हैं तो साइन थीटा को डायरेक्ट आप थीटा लिख सकते हैं, तो लिख दीजिए। So mu is equal to क्या हो जाएगा? A plus delta minimum by two upon two, two cut गया ना, तो क्या आएगा? Mu A is equal to A plus delta minimum. तो डेल्टा मिनिमम की वैल्यू क्या आएगी? Mu minus one into A. ये angle of deviation, refractive index और एंगल ऑफ prism के बीच में रिलेशन होता है। किस केस में? When prism is very thin. ठीक है, नोट करिए।
और इसमें एक चीज़ क्लियर दिख रही है कि एंगल ऑफ डेविएशन किस पर डिपेंड कर रहा है, एंगल ऑफ prism पे। जितना ज़्यादा एंगल ऑफ prism होगा, जितना ज़्यादा, भाई सिंपल सी बात है, एंगल ऑफ prism होने का मतलब ज़्यादा होने का मतलब prism ज़्यादा मोटा होगा, तो लाइट को उसके अंदर से ज़्यादा चलना पड़ेगा ना। जब लाइट को ज़्यादा मीडियम से गुजरना पड़ेगा तो उसमें डेविएशन भी ज़्यादा होगा, सिंपल सी बात है। वही अगर आपको एक चौराहे से दूसरे चौराहे जाना है, एक पैर यहाँ रखो एक पैर वहाँ रखो, क्या डेविएशन होगा? नहीं होगा। और अगर आपको धीरे धीरे जाना पड़े ट्राई साइकिल लेकर के, वो छोटे भाई की ऐसे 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 ऐसे, तो ज़्यादा मुड़ना पड़ेगा ना। तो सिंपल सी बात है, अगर म्यू ज़्यादा होगा तब भी डेल्टा की वैल्यू ज़्यादा होगी। जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा, किसका ज़्यादा होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? किस कलर का? मैं, मैं मटेरियल की बात नहीं कर रहा हूँ, किस कलर के लिए होता है? रेड के लिए ज़्यादा होता है तो रेड, रेड ज़्यादा झुकता है। रेड के लिए इंडेक्स कम होता है, वो कम झुकता है। वायलेट के लिए ज़्यादा होता है, वायलेट ज़्यादा झुकता है, तो वायलेट का ज़्यादा डेविएशन होता है, रेड का डेविएशन कम होता है। ठीक है, अब बात करते हैं dispersion of white light by prism. Next point है dispersion of white light by prism. Dispersion of white light by prism क्या कहते हैं? विवर्तन कहते हैं? नहीं, विवर्तन नहीं, क्या नाम बताइए? विवर्तन नहीं, सॉरी, वर्ण विक्षेपण। मतलब कलर किसी भी prism से जब लाइट गुजरती है तो अपने अपने कांस्टेंट कलर में ब्रेक हो जाती है। ये फिनोमिना आपका क्या कहलाता है? Dispersion of white light. उसी के साथ भी एक कंसेप्ट आता है angular dispersion. Angular dispersion, कोणीय वर्ण विक्षेपण। क्यों? तो लिखिए जरा कहानी। As the light is the mixture of, as white light is a mixture of different colors, different colors, white light is the mixture of different colors. When the beam of white light, when the beam of white light falls on the prism, जब प्रक-, इस शुरुआत में लिखा होगा डेफिनेशन, शुरुआत में लिखी होगी इसमें, स्पेक्ट्रा कहते हैं, ठीक है। When a beam of white light falls on the prism, it splits into different colors. It splits into different colors. अब आप देख लिए डिफरेंट कलर्स, तो लिखिए इसके बाद अपना तो देखिए क्या बोला जा रहा है, उसका अर्थ क्या निकल रहा है। When the beam of white light falls on the prism, it splits into Different colours. This phenomena is called dispersion of light. This phenomena is called dispersion of light. इसी को डिस्पर्सन ऑफ लाइट कहते हैं। <clears throat> ठीक है, इसी को डिस्पर्सन ऑफ लाइट कहा जाता है। और जो कलर का एक स्पेक्ट्रम बनता है, बैंड ऑफ कलर्स, उसको हम क्या कहते हैं? Spectrum. And the band of colour is known as spectrum. इसको स्पेक्ट्रम कहा जाता है, स्पेक्ट्रम। ठीक है, अब ये तो हो गया कि भाई क्या, क्या होता है ये डिस्पर्सन ऑफ लाइट। अब angular dispersion क्या होता है कि नहीं, दो जो इमरजेंट रे होंगी तीन दो कलर के बीच में जो एंगल होता है उसको हम angular dispersion कहते हैं। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, the angle between the angle between the emergent, emergent rays of any two colours, emergent rays of any two colours is known as angular dispersion, is known as angular dispersion between those colors, between those colors, उनकी उन कलर्स के बीच में angular dispersion कहलाता है। ठीक है, मतलब दो लाइट रे कोई कलर के लेंगे, अब कौन सी कलर ले लेंगे तो समाज में दो ही लोगों को लोग पहचानते हैं, जो बहुत सीधा हो, बहुत बेंड होता हो, और जो बहुत हरामी हो, बहुत नालायकी करता हो, इससे ऐसी तैसी की हो। होता नहीं होता है, ओसामा को भी सब जानते हैं, नहीं अब तो नहीं रहा, लेकिन जानते सब थे। ठीक है, तो यहाँ पर भी दो कलर को ज़्यादा रेस्पेक्ट दी जाती है। एक तो वायलेट कलर बहुत हम्बल होता है, जहाँ निकला है साहब अरे साहब, और एक रेड कलर, क्या बात है, नहीं नहीं जाऊँगा, तो उसको भी बड़ा सम्मान देंगे। दो ही लाइट को हम सम्मान देते हैं, और कलर मिक्स हो जाते हैं सब, ये मिक्स विक्स नहीं होते। तो ये आपका एक prism है, ये लाइट रे गिरी, ये इंसिडेंट रे है, तो नियमतः अगर ये कुछ ना होता तो ये सीधी निकल जाती। ये दो कलर हम दिखाएंगे यहाँ पर, ये जो ज़्यादा झुका है वायलेट था, कम झुका वो रेड था, ये रेड था। ये वायलेट का डेविएशन है नहीं है, और ये रेड का डेविएशन है। तो वायलेट का हमने डेल्टा we मान लिया और रेड का हमने डेल्टा आर मान लिया। यही तो इनके बीच का एंगल है। इसको बनाएं कैसे, इसको पीछे बढ़ाएंगे तो ये कहीं ना कहीं मिलती हुई दिखाएंगी। ये आपका एंगुलर थीटा है। ठीक है, इसको बाहर लिख दो, थोड़ा जगह कम है, थीटा। तो angular dispersion थीटा कैसे निकलेगा, delta R minus delta, sorry delta V minus delta R. अभी पतले prism के लिए हमने डेल्टा का फॉर्मूला क्या बताया है, N minus one into A.
अभी प्रूफ किया ना, डेल्टा इज इक्वल टू क्या प्रूफ किया हमने, N minus one into A, N बोलो म्यू बोलो जो भी बोलो। तो ये म्यू किसके लिए होगा, mu for violet minus one into A, और ये minus mu for red minus one into A. Calculate कर दो तो आएगा mu V minus mu R into A. ये आपका angular dispersion का फार्मूला होता है, ठीक है। किन्हीं दो कलर के लिए, यहाँ वायलेट और रेड की बात की गई है। अगर दो कलर आप देंगे, आप विबग्योर आपने पढ़ा होगा ना, क्या स्पेलिंग होती है, V I B G Y O R होती है ना। तो इनमें कोई दो कलर आपसे लिया जाएगा, कौन ज़्यादा बेंड होता है इस ऑर्डर से आप देख सकते हैं, ठीक है, नोट करिए। नेक्स्ट है डिस्पर्सिव पावर ऑफ Prism. आप Prism कहिए या मीडियम ऑफ Prism, जो भी आप कहें, डिस्पर्सिव पावर ऑफ Prism. देखो डिस्पर्सिव पावर का मतलब पावर की बात हो रही है ना। अब किसी की पावर, ये डिस्पर्स मतलब होता बिखेर देना, इसने बिखारा या डेविएट किया, इसे कैसे जानेंगे आप? तो इसकी हम एक मीन रे निकालेंगे, बीच में एवरेज जिसको येलो कहते हैं, येलो कलर बेंड हुआ। अब देखा येलो की तुलना में दो कैसे बेंड हो रहे हैं, ज़्यादा बेंड हो रहे हैं या कम बेंड हो रहे हैं। तो ये कह रहे हैं किन्हीं दो कलर के लिए angular dispersion थीटा और मीन कलर जिसको कि येलो माना जाता है उसके लिए एंगल ऑफ डेविएशन का जो रेशियो होता है उसको हम क्या कहते हैं, डिस्पर्सिव पावर है। जो माना जाता है वो कहिए, ग्रीन को नहीं माना जाता है, येलो कलर को माना जाता है एवरेज कलर जो है। मानने से नहीं होता ना कि तुमको ग्रीन अच्छा लगता है तो ग्रीन को मानेंगे, नहीं तो योगी ने कहा ग्रीन नहीं माना जाएगा। अब ग्रीन नहीं माना जा सकता मतलब नहीं माना जा सकता है, तो क्यों नहीं माना सकता आप जानते हो, लिखो। <laughs> अरे मत जानिए नहीं तो भाई <laughs> लिखिए द, द angular dispersion, देखिए the sorry the ratio of the angular dispersion, the ratio of the angular dispersion, the ratio of the angular dispersion लिखिए, angular deviation लिखिए, एंगुलर, हाँ ठीक है सही है। The ratio of the angular dispersion between two colours, between two colours and angle of deviation, and angle of deviation suffered by the mean ray, mean ray को आप लिख दीजिए yellow colour, and angle of deviation suffered by the mean ray is known as, is known as dispersive power of the material of the prism, is known as dispersive power of the material of the prism, Given by omega is equal to theta upon delta y. अब सुनिए, चूंकि हम इस टॉपिक को पुराने टॉपिक के साथ पढ़ा रहे हैं इसलिए डायरेक्ट थीटा लिखवा दिया हमने, लेकिन आपका अगर ये एग्जाम में आएगा तो थीटा को आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, जैसे अभी हमने एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो थीटा को क्या लिखा जाएगा, mu v minus mu r into A. हमने कहा angular dispersion of between two colour, दो कलर कौन से लिए गए, एक वायलेट और एक रेड। और मीन कलर के लिए क्या होता है, डेल्टा वाई हमने क्या बताया, mu y minus one into A, A cut गया तो omega is equal to mu v minus mu r upon mu y minus one. ये आपका angular dispersion का फॉर्मूला होता है। बहुत सारे टॉपिक्स हैं तो सिलेबस में आपके नहीं है, पहले स्टेट बोर्ड में हुआ करते थे, अब वो भी सब हटा दिए गए हैं, तो जब उनकी बात नहीं हो रही है तो नहीं होगी बात। इसके बाद कल बात होगी स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती क्यों है। जनरली हम पढ़ते हैं कि लाइट बिखर जाती है, बिखरती बिखरती नहीं है, दूसरा फंडा है वहाँ पर। स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्यों होती है और रेनबो क्या होता है, कैसे होता है, क्या होता है, इसके बाद कल बात करेंगे, ठीक।